जीवन में जो कडवी बाते हो जाए प्लीज उन्हें भूलने की आदन डाली है जीवन में कडवाहट किसकी जिंदगी में नहीं आती है जीवन में अशुब योग किसकी जिंदगी में नहीं आती है जीवन में विपरीत बातों किसकी जिंदगी में नहीं बनता जले एक बात अरे अपने साथ तो हुआ ही क्या एक बार कलपना करो सीता कौन थी बोलो तो लक्षमी का आवता सीता कौन थी रगुकुल की महरानी सीता कौन थी जनकनंदिनी सीता कौन थी भगवान की पत्नी अब जरा कलपना करो तो पैदा होने के लिए रामाइन कहती है उन्हें मां की कोख न मिली जमीन को वाड कराना पड़ा शादी होई तो खुश्यों का बैंड भी न बजा कि परसु राम बैंड बजा ने पहुँच गए सादी करके अपने ससुराल चार दिन सुख से न जी कि मंत्रा और कहके ही प्रगट हो गई पती का साथ निबानी के लिए जंगल में गई तो रामन प्रगट हो गए रामन के चंगुल से निकल कर आई तो अगनी प्रगट हो गए अगनी परिक्षा में निकल कर आई तो धोबी प्रगट हो गए दिमाग लगाओ, दिमाग लगाओ सब लोग, हर भाई, हर बहन अपनी जिन्दगी को एक वर तोल लो कि अगर मुसीबतें जिसे हम जिन्दगी में कहते हैं, अरे हमारी जिन्दगी में मुसीबतें आई क्या है हम में से कोई दावा नहीं कर सकता कि मैं ने सीता की जंदगी में जो मुसिबते आयी उसका एक प्रसेंड में मुसिबते जंदगे में जेली हम tanta के कोई पूरस दावा नहीं कर सकता कि जतनी सात्ना में तकलीप है भगवान माहवीर ने उठाई उसका हजारवा हिस्सा भी हममें से किसी ने नहीं जेला किसी ने नहीं जेला पर जिरा देखो तो सही मा की कोक नहीं परसु राम आ गया कै कही प्रगट हो गई रामन प्रगट हो गया अगनी प्रगट हो गई दोभी प्रगट हो गया सीता को फिर वनवास जाना पड़ा रगुकुल की महरानी को भगवान की पत्नी को लक्षिमी के अवतार को अपनी संतानों को जनम देने के लिए किसी रिशी के आस्रम में जाकर शर्ण लेनी हो हमारी हालत उसे भूलो अच्छी सबस बहुत अच्छी हमें से हर महिला के साथ ऐसा नहीं हुआ जैसा सीता के साथ हुआ पर मैं आपको ये बताना चाहता हूँ इतना कुछ होने के बाद भी सीता के मन में शांती थी चेहरे पर मुसकान थी और अंतर मन में औरों के प्रति पवित्र भामना थी मैंने इसलिए कहा जीवन में बुरा वक्त तो कभी भी किसी के साथ जीवन भी आ सकता है लेकिन बुरा वक्त आने के बाद भी जब वक्त बीट गया हो गया सो हो गया जो बीट गई सो बात गई तकदीर का शिकवा कौन करे जो तीर कमा से निकल गया उसतीर का पीछा कौन करे है उसने आपकी जबीन दबाली no problem जो मेरा है वो जाएगा नहीं और जो चला गया वो मेरा ठाई नहीं किस बात को लेकर मन में विशाद कर रहे हो और किस बात को लेकर मन में पीडा कर रहे हो आपने 5 लाग किसी को दिये थे ये सोचकर कि बुढ़ापे में पांच हजार उपा महीना आता रहेगा तो पती पत्नी दोनों सुख से रोटी खाते रहेंगे मेरे भाई नियत को बिगड़ते कोई वक्त नहीं लगता बड़े बड़ों की नियत बिगड़ जाती है और सामने वाले ने आपके पांच लाक दबा लिए चिंता मत करो उपर वाले की व्यवस्था बड़ी गजब की होती है वो निन्यान में दौर बंद करता है तब अभी जिन्दगी में एक दौर जरूर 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 खुला रखता है निन्यान में बंद द्वारों को देखना इसका नाम है विसाद और खुले एक द्वार के तलाश करना इसका नाम है जीवन का प्रसाद भूल जाओ किसी ने आपके साथ गलत वेवार किया कब तक उसकी गांड मन में बांदे रखेंगे किसी ने आपके दो लाख डुबो दिये अरे रुपिये गए सो गए कोई दिक्कत नहीं आपकी नींद और चली गई आपकी शान्ती और चली गई आपकी मुस्कान और चली गई आपकी सुकी रोटी हास से चली गई रुपिये गए सो गए जाए बहार में अरे सबकी रूपे जाने ही है आदमी जनम लेता है ना तो लंगोट मापे नाति उसमें जेब नहीं होता और आदमी मरता है ना तो घरवाले कफन उड़ाती है कफन में जेब नहीं होता पर आदमी कितना मूरख होता है जनमने पर लंगोट में जेब नहीं मरने पर कफन में जेब नहीं और जिन्दिकी पर जेब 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 बरने में लगा रह जाता है सब को छोड़ना है सब को जाना है चूट गया सो चूट गया चला गया सो चला गया जीवन का मंत्र याद रखो जो मेरा है वो जाएगा नहीं और जो चला गया वो मेरा